ओम नमः शिवाय। जय माता रानी दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल vrat tyohar totke। मैं हूं आपके साथ rimjhimsharma। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूं somvati amavasya के दिन किए जाने वाले कुछ अचूक और सरल उपाय। मार्गशीर्ष माह की अमावस्या तिथि इस बार सोमवार को पड़ रही है, इसीलिए इसे हम somvati amavasya भी कहेंगे। 14 दिसंबर को somvati amavasya है और 14 दिसंबर इस साल बेहद खास हो जाएगा इस लिहाज से भी कि खगोलीय घटना भी हो रही है। 14 दिसंबर को सूर्य ग्रहण भी, साल का आखिरी सूर्य ग्रहण भी लग रहा है, तो उस लिहाज से भी 14 दिसंबर का दिन बहुत महत्वपूर्ण है। दोस्तों, somvati amavasya साल की आखिरी somvati amavasya होगी ये, और मार्गशीर्ष माह में जो ये somvati amavasya पड़ रही है, ऐसा माना जाता है कि मार्गशीर्ष माह का बहुत विशेष महत्व होता है स्नान दान और तर्पण के लिए। तो ऐसे में भी somvati amavasya पड़ रही है जो मार्गशीर्ष माह में बहुत ही विशेष महत्व रखती है। ये जो उपाय मैं आपको बताने जा रही हूं बहुत ही सरल छोटे उपाय हैं दोस्तों। मैं 5 आपको बताऊंगी, लेकिन आप उनमें से कुछ कर सकते हैं। आप चाहें तो एक करें, आप चाहें तो पांचों कर लें, दो अगर सक्षम है तो दो तीन कर लें, जितने मन उतने करें, लेकिन आपको जरूर विश्वास के साथ करना है उन उपायों को। उपायों को करते समय देखिए, एक बहुत विशेष बात मैं बता रही हूं यहाँ पर जो ध्यान देने वाली है। बहुत बार हम ऐसा पूछते हैं कि हमने ये उपाय किया, हमें फायदा नहीं हुआ। उपाय अगर आप विश्वास के साथ करेंगे, भगवान के निमित्त अगर हम कुछ कर रहे हैं दोस्तों, उसका फायदा आज नहीं तो कल हमें मिलना ही है। तो इस विश्वास के साथ आप जो भी उपाय करेंगे इस somvati amavasya, वो जरूर पूर्ण होंगे। मन में सबसे पहले तो यही विश्वास रखें। दोस्तों, जैसा मैंने बताया आपको कि somvati amavasya का बहुत महत्व होता है। अगर जो सुहागिन महिलाएं हैं इस दिन व्रत करती हैं तो उनके जीवन में जो दाम्पत्य सुख होता है, पति दीर्घायु होते हैं, स्वस्थ होते हैं और हमेशा जीवन पर्यंत उनके सांसारिक जीवन में, पारिवारिक जीवन में खुशहाली बनी रहती है। somvati amavasya के दिन स्नान दान और तर्पण का तो महत्व है ही है। इस दिन काल सर्प दोष मुक्ति के लिए भी कुछ विशेष उपाय किए जाते हैं। somvati amavasya को दोस्तों आप जो भी उपाय करते हैं, ऐसा माना जाता है जिस भी कामना से करते, कोई काम बिगड़ा है अगर आप करते हैं इन उपायों को जरूर सिद्ध होता है। तो चलिए मैं आपको अब पहला उपाय बताती हूं जो आपको इस somvati amavasya जरूर करना चाहिए। दोस्तों, सोमवती अमावस्या सोमवार के दिन की जो ये अमावस्या है, इस दिन भगवान शिव की पूजा आराधना का बहुत विशेष महत्व होता है। तो इस दिन आप किसी भी मंदिर में जाकर शिवलिंग पर कच्चे दूध और दही से जरूर अभिषेक करें। ऐसा करने से माना जाता है स्त्रियां अगर कर रही हैं तो दाम्पत्य जीवन खुशहाल होता है। कोई व्यक्ति अगर कर रहे हैं तो जो भी मनोकामना से, जो भी इच्छा पूर्ति के लिए वो कर रहे हैं, जरूर पूर्ण होती है। कुंवारी लड़कियां भी कर सकती हैं अपने अच्छे घर वर परिवार के लिए। तो कच्चा दूध और दही somvati amavasya के दिन शिवलिंग पर जरूर अर्पित करें। अगर आप मंदिर नहीं जा सकते, घर में पूजा स्थल पर आपने शिवलिंग रखा है तो आप इस उपाय को घर पर भी कर सकते हैं, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। दोस्तों, somvati amavasya को पितरों के लिए किया गया जो भी कर्म होता है बहुत फलदायी होता है, पितरों का आशीर्वाद मिलता है। और हम सभी जानते हैं अगर पितृदोष है तो जीवन में तमाम तरह की समस्याएं रहती है, लेकिन अगर पितर प्रसन्न है इससे अच्छी बात कुछ हो नहीं सकती जीवन में। जिस भी काम में आप जाएंगे आपके पितरों के आशीर्वाद से वो जरूर पूरा होता है। विवाह के संबंधी काम हो, संतान सुख की कामना अगर आप करते हैं, धन संबंधी समस्या है और आप पितरों के निमित्त तर्पण करते हैं, उनके निमित्त जो भी कर्म करते हैं उसका बहुत फायदा होता है। तो somvati amavasya के दिन आपको पितरों के लिए आपको उपले लेने हैं। इसमें उपलों में गुड़ और घी का आप उन्हें धूप दिखाएं। ऐसा करने से पितरों के आशीर्वाद की प्राप्ति होती है, जीवन आपका खुशहाल बना रहता है। दोस्तों, somvati amavasya का एक और अचूक उपाय आपको बता दूं। मार्गशीर्ष माह भगवान कृष्ण भगवान श्री हरि का माह है और इस माह में जो ये अमावस्या तिथि पड़ रही है विशेष फलदायी है। ऐसे में इस दिन आपको माता तुलसी की माता तुलसी की 108 परिक्रमा करनी है। ऐसा करने से माना जाता है कि आपके जीवन की जो भी दारिद्रता है वो खत्म हो जाती है, मां लक्ष्मी की कृपा आप पर बनी रहती है। तो somvati amavasya के दिन जब भी आप पवित्र नदी में स्नान करें, और अगर आप बाहर नहीं गए हैं तो घर में ही स्नान करने के बाद घर में जो तुलसी का पौधा आपने रखा है, तुलसी चौरा जो आपके है, उसके चारों ओर आपको 108 परिक्रमा गिनती कर करनी चाहिए। इस बीच आप ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का जप लगातार करते रहें। बहुत ही अच्छा और छोटा सरल उपाय है जो आप बड़ी आसानी से अपने घर पर कर सकते हैं। दोस्तों दोस्तों somvati amavasya के दिन किया जाने वाला एक अन्य छोटा सा उपाय बता दूं आपको। इस दिन आप गणपति को एक सुपारी जरूर अर्पित करें। ऐसा करने से गणपति आप पर प्रसन्न होते हैं और माता लक्ष्मी की कृपा हमेशा बनी रहती है। सिर्फ एक सुपारी आपको गणपति को इस दिन अर्पित करनी चाहिए। somvati amavasya के दिन मां लक्ष्मी को प्रसन्न करने के हम छोटे और सरल अचूक उपाय जरूर करते हैं। तो इस सोमवती अमावस्या को भी आपको एक उपाय जरूर करना है। आपको इसमें करना क्या है, बहुत कुछ नहीं करना। आपको सिर्फ एक चम्मच दूध और एक सिक्का किसी भी कुएं में डाल देना है। आपके आसपास जो भी कुआं हो, कोशिश कर पहले से उसे ढूंढ लें और उस कुएं में एक चम्मच दूध और एक सिक्का आप डाल आए। ऐसा करने से माना जाता है माता लक्ष्मी की विशेष कृपा होती है। देखिए, शहरों में कुआं मिलना थोड़ा मुश्किल होगा, लेकिन जो लोग गांव में हैं उनके लिए बड़ी आसानी होगी, वो कुएं में इस उपाय को कर सकते हैं। दोस्तों, somvati amavasya के दिन किया जाने वाला एक और अचूक उपाय मैं आपको बता दूं। इस दिन जब भी आप स्नान करने के लिए, हाँ, इस उपाय के लिए आपको बाहर में नदी, तालाब, सरोवर आदि में स्नान करना होगा। जब वहां पर आप अपने हाथों से सूर्य को अर्घ देंगे, उसके बाद अपने हाथों में काला तिल लेकर आप अर्पित कर दें। ऐसा करने से माना जाता है कि आपके पितर प्रसन्न होते हैं, जीवन की जो भी समस्याएं हैं, स्वास्थ्य संबंधी जो दिक्कतें हैं वो खत्म होती है। तो इस उपाय को भी इस somvati amavasya आप जरूर अपनाएं। तो दोस्तों, मार्गशीर्ष माह की इस somvati amavasya जो कि 14 दिसंबर को है, उस दिन आप इनमें से कुछ भी एक उपाय जरूर कर लें। आप चाहे तो ज्यादा कर सकते हैं, क्योंकि बहुत कुछ नहीं करना आपको, बहुत छोटे और सरल उपाय मैंने इसलिए बताए हैं कि आप आसानी से घर में रखी, घर में मौजूद चीजों से कर सकते हैं। तो जरूर करें। वीडियो अगर पसंद आए तो जरूर लाइक कीजिएगा, आगे जरूर शेयर कीजिए। ऐसी जानकारियां जितने ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंच सके उनका भी जरूर लाभ हो। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा और इसी तरह की जानकारियां अगर आपको पसंद आती हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिए। चैनल के साथ बने रहें, नोटिफिकेशन बेल बटन हमेशा दबा कर रखें ताकि ऐसी जानकारियां जो मैं आपके लिए हर रोज शेयर करती हूं आप तक सबसे पहले पहुंच सके। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। जय माता रानी दोस्तों।